हेलो एवरीवन, आपका स्वागत है मेरे चैनल Cooking Mukhiya पर। और आज हम आपके लिए लेकर आए हैं ऐसी रेसिपी, आप इसे लंच और ब्रेकफास्ट दोनों में खा सकते हैं और इसका टेस्ट ऑसम है। और अगर आपको हमारे वीडियो थोड़े से भी अच्छे लगते हैं तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। यहाँ पे हमने एक बोल लिया है और इसमें एक कप हमने आटा लिया है। आटा को छान लिया था, आप कोई कटोरी भी ले सकते हैं। इसमें हमने थोड़ा सा नमक डाल लिया है और ये हमने तीन से चार लहसुन को बिल्कुल बारीक चॉप कर लिया है। और यहाँ पे हमने हरा धनिया डाल दिया है और यहाँ पे हमने आधी टीस्पून लाल मिर्च डाली है और एक चम्मच बेसन। अब एक कप हमने यहाँ पे पानी लिया है और पानी को हम थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। इसमें लम्स नहीं बनना चाहिए। पहले हम थोड़ा पानी डालेंगे, इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये बाकी बचा हुआ पानी वो भी हमने डाल दिया, इसे भी मिक्स कर लेंगे अच्छे से। और इसे एक से दो मिनट अच्छे से फेंटेंगे जिससे हमारा पराठा सॉफ्ट बनेगा। अब यहाँ पे हमने एक चौथाई कप दूध लिया है, क्योंकि हम यहाँ पे घी नहीं डाल रहे हैं इसलिए हमने यहाँ पे दूध लिया है। आप चाहें तो आधा चम्मच इसमें घी डाल सकते हैं। और इसे हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है और इसे दस मिनट के लिए हमने रेस्ट करने के लिए रख दिया था। तो ये देखिए इस तरह से रहना चाहिए बैटर हमारा, जैसे चीले के लिए रहता है। अब यहाँ पे हमने दो चम्मच इस तरह से बैटर को डाल दिया है और इसे हल्के हाथों से इस तरह से फैला देंगे। ये हमारा चिली गार्लिक पराठा तैयार हो गया है। फैला दिया है इस तरह से। अब इसे हम पलट लेंगे। तो इस तरह से हमने पलट दिया है। इसे बिगनर भी बना सकते हैं। यहाँ पे हमने ये घी लगा लिया, आप ऑयल भी लगा सकते हो। और इसे हम अच्छे से सेक लेंगे। आप इसे लंच और ब्रेकफास्ट दोनों में दे सकते हो। इस तरह से हमने पलट लिया है। दोनों तरफ से हमने अच्छे से घी लगा के अच्छे से सेक लेंगे। तो देखिए कितने अच्छे से फूल रहा है, ये इतना सॉफ्ट बनता है। तो अगर आपको हमारी रेसिपी थोड़ी सी भी अच्छी लगा करे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर लिया करें। तो देखिए इस तरह से हमारा ये पराठा तैयार हो गया है। इसी तरह से हम दूसरा डाल देंगे। अभी गैस की फ्लेम बिल्कुल स्लो रखनी है हमें। अब इसे हल्के हाथों से फैला देंगे। तो देखिए इस तरह से अब हम पलट देंगे। इसके आगे आलू का पराठा भी फेल है, ये इतना टेस्टी बनता है। एक बार ज़रूर बना के देखें इसे, चिली गार्लिक पराठा।
ये आलू के पराठे से ज़्यादा स्वादिष्ट बनता है, इसे बिगनर भी बना सकते हैं। ये इतनी आसान रेसिपी है, इसी तरह से हमने दूसरा बना लिया है, इसी तरह से हम सारे बना लेंगे। तो हमारे पराठे सिक कर तैयार हो गए हैं। देखिए ये कितने सॉफ्ट बने हैं, जिसके दांत ना हो ना वो भी खा सकता है आसानी से। ये इतने नरम बनते हैं। देखिए इस तरह से हम फोल्ड करके आप लंच बॉक्स में दे सकते हो। Thanks for watching, take care, bye.